हेलो एब्रिवान वेलकम टू आर्वी क्लासीज बच्चे आजसी 10th क्लास जड़ी प्रेक्टिव शीट है जड़ी वर्कशीट नंबर 4 है वो करन जा रहे हैं प्रिसायनी किर्यामाते समी करना इस तो पहला जड़ी तीन वर्कशीट है वो बिल्कुल कंप्लीट हो चुकिया न किसे नों कोई भी प्रॉब्लम है ताब मैंनों दास दे रहे हो time to time ठीक है solution अपा करदांगे पहला question देखो किये है अध्यापक ने एक प्रियोग तो पहला magnesium ribbon नो रेग मार्क नाल साफ कीता उसने अजेहा क्यों कीता ऑप्शन देखो किये है उसनों मलाइम करन लई, carbon dioxide दी पर्त हटान लई, magnesium oxide दी पर्त हटान लई, magnesium oxide दी पर्त हटान लई, जाव प्रोकत सारी इधा reason है magnesium oxide दी पर्त नो हटान लई, ए जड़ा experiment है अपाने class भी करके वेख्या है प्रेशन नंबर दो, magnesium ribbon अखा नूचंदयों आन वाली तेज रोशनी दिन्दा होया जालदा है अते चिट्टे पाउडर विच बदल जानदा है इस चिट्टे पाउडर नूँ की घंदे है बच्चे ए जड़ा चिट्टा पाउडर लास्ट च बणदा है, वो हुंदा है magnesium oxide अंसर आएगा इस दा ED प्रेशर नूबर 3 अधे अपक ने कोनिकल फ्लास्क विच कुछ दानेदार जिंक लई आते इस विच हाइडरो क्लोरिक एसीड पाया रसाइनी किरिया दोरान केड़ी गैस पैदा होवेगी, zinc प्लस HCl, बच्चे की बणेगा? zinc chloride, प्लस जड़ी gas produce हुंदी है hydrogen gas, जड़ी hydrogen gas produce हुंदी है याद रखने है वो मेशा pop sound नाल produce हुंदी है चर-चर की अवाज आएगी नाल, ठीक है? that is called pop sound, तो इदा अंसर की आएगा बच्चे hydrogen question number 4, नेहा हीट लिखे किस प्रेखन दे अदार ते निर्तारित कार सकती है कि resigning किरया होई है option की है अवस्था विच परिवर्तन, रांग विच परिवर्तन, गैस दियुत पत्ती, ज़ा उप्रोकत सारे बचे इदा अंसर आएगा उप्रोकत सारे question number 5, हर्मीत ने नोट किता कि उसदा चांदी दा कड़ा काड़ा पै गया है की तुसी दा सकती हो कि इसदा कारण की है दुर गंदता कारण, second option है खोरन कारण, third option है इसदा खमीरन कारण ते लास्ट है उप्रोकत सारे बचे जड़ा इसदा कारण है उखी आएगा एड़ा option खोरन कारण प्रशन नमबर छेवेखो शालू ने नोट किता कि चिप्स दे पैकेट फुले होए हुंदे हान अध्यापक तो पुछन ते अध्यापक ने दसे आ कि चिप्स दे पैकेट विच इक गैस पर ही हुंदी है उस गैस दा बच्चे ना तुसी याद रखन है ओ गैस हुंदी है नाइट्रोजन गैस प्रशन नमबर साथ मोहीनी नूँ अध्यापक ने संतूलित रसैनिक समीकरन दी महतता समझाई हेंट लिख्या है विच्चो केडिल सैनिक समीकरन जड़ी है ओ बिल्कुल संतूलित है बचे संतूलित दा पता की में लगेगा इधर जड़े हुंदे ओ रियक्टेंट है ठीके दिस ए प्लस बी ने सानुमालो दिता है सी प्लस दी ते अपने की चेक करना है विचिनने रियक्टेंट है क्या उन्हें ही प्रोडक्त मिले काटा वाद्दा नहीं होना चाहिए बिल्कुल जड़ी एक्वेशन है वो बैलेंस्ट होएगी वो बिल्कुल की होएगी संतूलित होएगी जी में देखो इधर एमजी किन संतूलित नहीं है ऐगां देखो इक है गलत हो गया संतूलित नहीं है नेग्स देखो इक कारबन एधर वी लुक कारबन हाइटर देखो दो दून रिचार चार ओक्सीजन अक्सिजनिक है बिल्कुल संतुलित समी करने ते अगला उप्षन हानु चेक करन दी ज़रूरत नी पएगी प्रशन नमबर आठ आज रोहित ने पड़ेया कि कुझ रसायनी किर्यामा विच उत्पादा दी उत्पति दे नाल नाल ताप उर्जावी पैदा हुं दी है जिस कार प्रशन नमबर नो निखिल दे पिता जी ने कार्नुस फैदी करवाई निखिल ने देख्या कि दो तिन दिना बार दिवाराते चमक आ गई अजेहा क्यों हुंता है अजेहा बच्चे हुंता है क्योंकि जड़ा केल्शियम कार्भोनेट है उसदा निर्मान हो जानता है ठीके तपहला ही ओप्शन जड़ा है इसदा हो सई ही है ताहीं 2-3 दिना बार जड़ी है कली करान तो चमक आ जानती है दिवाराती प्रेशन नमबर दाज पलक ने सिख्या है कि बनस्पति पदार्था दी अब कटन किरया दी नतीजे वजो कंपोस्ट दा बढ़ना रसाइनी किरया दी उदारण है जिथे भी अब कटन वर्ड आ गया तो उसी उते ताप सोखी किरया करना है जिथे आ गया संयोजिक किरया आमा संयोजिक का मतल का मिल मिलके अग्ये बढ़ना दो छीजा मिलके एक बड़ी चीज बढ़ना दी और हमेशा हुंझत त आप निकासी जे अब कटन लिखे है ताप सोखी, जे संयोजन लिखे है ताप निकासी अंसर आएगा प्रशन नमबर 11 वेको शुशील ने अध्याप कोलो सिख्या की केल्शियम कार्बोनेट गरम होके केल्शियम उक्साइड अते कार्बन डायकसाइड विच तूट जानदा है एक इसकी संदीर सैनी की रहा है बचे इसकी संदीर अब कटन की रहा है उड़ा ओप्शन बिल्कुल सही है प्रशन नमबर 12 एक चाइना डिश विच लगपग एक ग्राम कॉपर दा पाउडर पाके गरम करो तुसी की वेक दिरो बचे जदो अपका कॉपर नूँ गरम करागे उसके पाउडर नूँ ता की होएगा कापर पाउडर काले रंग दे कॉपर ओक्साइड विच परिवर्तित हो जानदा है क्योंकि उन्हों जड़ी हवा विचली अक्सीजन है उन्मिल जेगी उतो बाउडर पाउडर है उदा रंग जड़ा की है काला होजेगा ता उड़ा ओप्शन बिल्कुल सही है प्रेशन नंबर 13 वेखो रंजना ने कर व्यादी मिठाई आई सी पर दो तिन दिना बाद मिठाई दुर्गंद देन लग जान दिये स्मेल लान लाग जान दिये उस मिठाई चो ते उदा टेस्ट वी जड़ा है उद चेंज हुन दा है इस दा की कारण हो सकता है सब तो पहला दिया चर्बी यते तेला दा आकसी करण चर्बी यते तेला दा लगू करण चर्बी यते तेला दा पास्ची करण जव प्रोकत सारे बच्चे जड़ी कोई चीज खराब हुन दिये उस चो दुर्गंद आन दिये वो दुर्गंद जा स्मेल ऑंदी चर्बियते तेला दे आकसी करण होण ना प्रेशर नंबर 14 वेको सिकंदर अब कटन किरियामा बारे पड़ रहा है उसने पड़ आ कि अब कटन किरियामा नो डैश किरियामा दा उल्ट आख्या जान दा है बच्चे पिछे किता सी ना पा देखो, अपका टन्दा उल्ट की हुंदा सैयोजी किर्यामा, ते फिर केडिया हुंगे अपका टन्दा उल्ट की आएगा सैयोजन, चीके, प्रेशन नंबर 15 वेखो, रीटा रू सोई विच खाना पकान गई, उसने तेल दी बोतल चुकी, जो प्रल्ट पकाफी समय, तो इंच ही रिसोई विच पैसी, जद उसने तेल नूँओ सुंगिया, ता उस विच धुर गंद आ रही है, उपर करया सिका पणे भी मिठाइ दुर गंद आये सीगी, क्यों आये सीगी, क्यों आये सीगी, क्योंकि चरबीते तेल लादा आक्सी करण हो गया सी ता इत्थे वी अंसर की आएगा बच्चे आकसी करण नार की हुंदा है चर्बी ते तेला दा जदो आकसी करण हुएगा ता उस्च की आएगी स्मेल आण लगजेगी बदबु आण लगजेगी नेक्स्ट प्रेशन देखो बच्चे रोही ते अदे अपक ने आज उसनु सिखाया कि पानी विच हाइड्रोजन अते अक्सीजन परमानमी पुंज पुंज दा मतलब हुँँदा बच्चे मास ते इक खास अनुपात विच हुँदे हान ओ अनुपात किन्ना है बच्चे रु यह नमबर लिख्या सिगा अपकाने पुंज लिखना है क्योंकि कोश्यन चे पुंज बोल्ले आ गया आए ते अक्सीजन दा पुंज आ हो कि ना हो गया सोडा सिंप्लेस्ट रेश्यो चे लिखना है 1 दूनी दूनी 2 आठे सोडा तो एक रेश्यो आठ जडा एधा हो अनसर आ गया ससाइधा अनसर है चीके यह असाइनमेंट बच्चे हुंदी है कंप्लीट जै किसे नों कोई प्रॉबलम होवे कोई दिक्कत होवे कोई कन्फ्यूजन होवे तुसी कमेंट से शेंच मनों लिखके दा सक देओ अपा उस दा सल्यूशन कार लांगे ते जड़ी नेक्स वर्कशीट दी वीडियोज है वो बहुत जल्दी अपा अप्लोड कारतांगे थैंक यू एव नाइस टे